हर कोई महाभारत के युद्ध से तो वाकिफ है, लेकिन महाभारत किसने लिखी इसके बारे में जानकारी कुछ ही लोगों को है। ज्यादातर लोगों को पता है कि महाभारत महर्षि वेदव्यास द्वारा लिखित है। हालांकि कुछ ही लोगों को इस बात की जानकारी है कि महर्षि वेदव्यास ने महाभारत की कथा को सिर्फ बोला था, जबकि महाभारत की लेखनी महादेव और पार्वती पुत्र गणपति ने की थी। धार्मिक कथा के अनुसार जिस वक्त महर्षि वेदव्यास महाभारत नाम के महाकाव्य की रचना करने वाले थे, वह एक ऐसे लेखक की खोज कर रहे थे जो उनके विचारों को बाधित न करें और लगातार लिखता रहे। इस क्रम में महर्षि वेदव्यास को गणपति के विद्या और लेखनी के अधिपति होने की याद आई। शास्त्रों में भी दुख हर्ता गणपति की लेखन शक्ति को अद्वितीय माना गया है। इस क्रम में महर्षि वेदव्यास ने भगवान गणेश से आग्रह किया कि वह उनके महाकाव्य के लेखक बने। महर्षि वेदव्यास की बातें सुनने के बाद गणपति जी तैयार तो हो गए, परंतु उन्होंने एक शर्त रखी। क्या थी गणेश जी की शर्त? महर्षि वेदव्यास से गणेश जी ने कहा कि वह महाभारत के लेखक तो बनेंगे, परंतु महर्षि एक क्षण के लिए भी कथावाचन में विश्राम नहीं लेंगे। यदि महर्षि एक पल के लिए कथावाचन में विश्राम लेंगे तो गणेश जी लिखना छोड़ देंगे। साथ ही कहा कि वह महर्षि को हर पंक्ति लिखवाने से पहले उसका अर्थ समझाना होगा। महर्षि वेदव्यास ने मानी गणेश जी की शर्त। गणेश जी की शर्त मानने के बाद महर्षि वेदव्यास आमने सामने बैठ गए और बहुत अधिक गति से बोलना प्रारंभ किया और उतनी ही तेज गति से भगवान गणेश ने महाकाव्य को लिखा। इतने साल में लिखी गई महाभारत। ऐसा कहा जाता है कि महाभारत की लेखनी का कार्य तीन वर्षों में पूरा हुआ था। इन तीन वर्षों में भगवान गणेश जी ने एक बार भी महर्षि वेदव्यास को एक क्षण के लिए भी नहीं रोका और महाकाव्य के लेखन का कार्य पूरा किया।